वाल राइट तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे पोको की तरफ से इंडिया में लॉंच हो रहा है ना ये 5G स्मार्टफोन के बारे में जी आ दोस्तों POCO की तरफ से POCO M Series का नया स्मार्टफोन POCO M6 Plus 5G बहुत ही जली इंडिया में launch होने वाला है ये जो स्मार्टफोन है BIS पर already list हो चुका है BIS पर list हो चुका है मतलब launch इसका बहुत जली होने वाला है हाला कि Flipkart बगेरा पर landing page जबी तक नहीं आया है लेकिन आने वाले 7-8 दिनों में इस POCO का landing page definitely आपको Flipkart पर देखने को मिल जाएगा तो आज की वीडियो में बात करते हैं POCO M6 Plus से जुड़ी सारी चीज़ों के बारे में क्या लाम जाम आपको मिलेगा, क्या माल मसाला मिलेगा, क्या specs होंगे, क्या features होंगे प्राइस पॉइंट या होने वाला है, सारी चीज़े आपको बता हुआ, बस request आप से इतनी है कि end of the video अगर आपको वीडियो चलागे तो प्लीज वीडियो में लाइक जेटों कर देना चैनल पर अगर आप नहीं है, चैनल को बिदख सब्सक्राइब नहीं किया है गाइस अगर ऐसी कॉटिट आपको इंटरेस्ट है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना बात करते हैं फोन के बारे में चार्ट जरते हैं फोन के बिड़ कॉणिटी और डिजाइन से बिड़ कॉणिटी तगडी आपको मिलने बाली है भाई फुल ग्लास बिड़ आपको मिलेगा ग्लास फ्रेंट रहेगा ग्लास बैक आपको मिलेगा ब्लास्टिक का फ्रेम रहेगा फ्लाड एजस आपको मिलेंगे फ्रेंट में आपको कॉनिंग गोरिला ग्लास 3 का प्रोटेक्शन देखने के लिए मिलेगा build quality आपको solid मिलने बाली है premium build quality रहेगी it's 7-7 IP53 की rating भी आपर आपको मिलेगी so dust and splash protection भी आपको मिल जाता है मेरे हिसाब से build quality में आपको शिकायद नहीं आएगी slim रहेगा phone बहुत जादा heavy weight नहीं रहेगा decent wind के साथ में आएगा build quality में दिकत नहीं है design के अगर बात करें good looking smartphone है back panel से आप देखो top left में आपको camera setup दिया गया है यहापर दो camera's की housing है साथी में आपको ring light जैसा flat देखने के लिए मिलता है boco की branding आपको मिल जाएगी dual tone finish पे आपको मिल सकता है and front में अगर आप देखेंगे तो center पर शोगल पतली से आपको chin देखने के लिए मिलेगी and colors की अगर बात करें तो probably 3 colors में इस smartphone आपको देखने को मिलेगा जहापर आपको black color मिलेगा and purple color मिलेगा 3 color options रहेंगे 3 colors दिखने में good looking है build quality solid है build and design में शिकायत नहीं आईगी बात करेंगे display के बारे में तो 6.79 inches का बड़ा सारा display यहाँ पर आपको मिलेगा भाई literally बड़ा display है almost 6.8 inches का display है तो single hand usage तो भूल जाओ बहुत difficult रहेगा phone जो है in hand feel जो है थोड़ा सा बलकी भी आपको लग सकता है लेकिन content watching के लिए display बढ़िया रहने वाला है 6.79 inches का जो display है सबसे अच्छी बात यह है कि full HD plus resolution के साथ में आता है IPS LCD पैनल यहाँ पर आपको मिलता है IPS LCD पैनल बहुत जादा खराब नहीं होते हैं भाई सब यह मित आपको तोड़ देना चाहिए कि AMOLED अच्छा होता है IPS LCD खराब होता है ऐसा बिलकुल नहीं है दोनों पैनल की अपनी खासियत है IPS LCD पैनल को खराब बोलना गलत है हाँ AMOLED में आपको colors थोड़े से better मिलता है लेकिन IPS LCD में आपको flickering वगिरा का issue नहीं मिलता है तो मेरी सबसे watching का experience तो आपको बढ़िया रहेगा brightness के अगर बात करेंगे तो 550 nits के आपको brightness मिलेगी तो brightness बहुत ज़्यादा नहीं है लेकिन बहुत ज़्यादा दिक्कत आपको नहीं देगी decent brightness यहाँ पर आपको मिल जाती है display quality price segment के इसाब से बढ़िया मिलने वाली है इसके बाद में बात करेंगे performance के बारे में तो इस phone के अंदर दिया गया है Qualcomm Snapdragon 4 Gen 2 का advanced edition मतलब थोड़ा सा overclocked edition performance आपको अच्छी देगा भाई performance में आपको शिकायत नहीं आएगी 4 nm पर बनावा chip set है तो energy efficient रहता है heating आईशू आपको बहुत कम देता है performance overall बढ़िया देता है day to day की performance आपको decent मिल जाएगी gaming की performance आपको decent मिल जाएगी 30 fps, 40 fps की gaming आप normal setting पर ठीक ठाक तरीके से कर पाएगे casual gaming के लिए phone बढ़िया रहेगा तो मेरे इसाब से performance में आपको बहुत जादा शिकायत नहीं आएगी साथी साथ LPDDR 4X RAM में आपको मिलेगा UFS 2.2 का storage मिलेगा overall performance wise decent RAM वाल iPhone performance में बहुत जादा शिकायत नहीं आएगी number of 5G bands भी आपको ठीक ठाक मिल जाते हैं 5G capabilities भी आपको मिल जाती है तो वहाँ भी दिक्कत नहीं है इसके बाद में cameras के अगर बात करेंगे तो 2 cameras के setup आपको पीछे की तरब मिलेगा primary camera दिया गया है 108 megapixels का yes primary camera है 108 megapixels का उसी के साथ में 2 megapixels का छोटू दिया गया है depth sensing के लिए 2 cameras पीछे की तरब मिलते हैं rare camera से आप 1080 pixels में video record कर पाएंगे 30 fps पर and selfie camera की अगर बात करें तो front में आपको 13 megapixels का selfie camera दिया गया है and selfie camera से आप 1080 pixels में video record कर पाएंगे 30 fps पर overall camera setup की बात करें I would say camera setup decent है camera setup में आपको शिकायद नहीं आएगी specially इस segment में आपको 8 megapixels का जो selfie मिलता है वो मुझे थोड़ा सा कम लगता है लेकिन यहां पर आपको 13 megapixels का selfie camera दिया गया है मेरे हिसाब से अच्छी performance आपको देगा so yes, price segment के हिसाब से camera module बढ़िया है बात करेंगे बैटरी के बारे में तो 5030 mH की बैटरी आपको मिलेगी backup आपको बढ़िया मिलेगा backup में आपको बहुत जादा शिकायत नहीं आएगी साथ ही साथ 33 watt की charging को phone support करेगा and most important 33 watt का charger आपको box के अंदर मिलेगा तो मेरे हिसाब से battery module तो solid है भाई मतब battery का size अच्छा है backup आपको अच्छा मिलेगा charging speed बढ़िया मिलती है charger inbox दिया गया है तो battery module में शिकायद नहीं आएगी battery module बढ़िया रहने वाला है charge करने के लिए type cell upload मिलेगा 3.5 mm jack obviously यहाँ पर दिया जाएगा security privacy and sensors के अगर बात करें side mounted fingerprint scanner रहेगा face and lock option आपको मिलेगा चुटर पुटर इधर उदर के सारे sensors आपको मिलते है including IR blaster तो sensors में आपको कम यानी मिलेगी software की बात करेंगे android 14 पर आपको phone दिया गया है out of the box latest android version यहाँ पर आपको मिलता है साथी साथ hyper os यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा updates भी आपको proper मिल जाएंगे बात करेंगे speakers के बारे में तो speakers तो यहाँ पर नहीं दिये गए है speaker आपको मिलते है वो भी single bottom firing speaker दिये गए है loudness आपको बड़या मिलेगी loudness की शिगायत आपको नहीं आएगी लेकिन tuning आपको उतनी better नहीं मिलने वाली है तो speaker wise decent smartphone रहने माला है and card slot के अगर बात करें तो hybrid card slot यहाँ पर आपको दिया गया है मतलब दो sim card आप लगा सकते है या फिर एक sim card निकाल करके memory card आप लगा सकते है overall अगर specification दिखे जाए specification decent है भाई recently इंडिया में Redmi 13 launch किया गया है वैसा का वैसा Poco M6 Plus रहने माला है variants के अगर बात करें तो दो variants में phone probably इंडिया में launch होगा 6 plus 128 and 8 plus 128 6 plus 128 का इंडिया प्राइज रहेगा 12,499 रुपीज and 8 plus 128 का प्राइज रहेगा 14,999 रुपीज दोनों variants पर 1,000 का card discount आपको introductory offer में definitely देखने को मिलेगा effectively base variant आपको मिलेगा 11,499 रुपीज का and 8 plus 128 आपको मिलेगा 13,999 रुपीज का बहुत ज़्यादा detail में information मैंने आपको देथी भाई साब price point में मैंने तकरिबान आपको बता ही दिया है तो अब आप मुझे comment करके बताओ के आपके क्या विचार है इस phone के बारे में कैसे हैं इस specifications, क्या ये smartphone आप खरीदना पसंद करेंगे खरीदना पसंद करेंगे तो क्यों खरीदना पसंद करेंगे, नहीं करेंगे तो क्यों नहीं करेंगे, comment करके अपनी राय जरूर से बता देना वीडियो को अच्छा लगा है तो please video को like जरूर से कर देना अपने दोस्तों के साथ share कर देना चैनल को अभे तक subscribe नहीं किया है तो please make sure के आप channel को subscribe करें bell notification icon को press करें all of all options लेट करें ताकि हमारे future videos के notification पहुंचि आपको तुरण से this is Yerush signing off bye bye